जय हिंद साथियों साथियों इस टॉपिक में हम बात करेंगे कि ज़मीन की रजिस्ट्री करवाने के बाद सरकार खुद आपको कब्जा करवा के देगी और जो भी ज़मीन संबंधी विवाद, मान लीजिए सरकारी ज़मीन, डबल रजिस्ट्री, लोन संबंधी ऐसी कोई भी समस्या हो तो उसे जो है वो सरकार स्वयं सॉर्ट आउट करेगी। देखिए साथियों, क्या है कि जब भी आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं रजिस्ट्री में, आप लाखों रुपए जो हैं वो सरकार को देते हैं, लाखों रुपए। जैसे मान लीजिए आपने 20 लाख की अगर प्रॉपर्टी खरीदी है तो वहाँ पर एक लाख अस्सी हज़ार रुपये आप सरकार को देते हैं। तो आप ये सोचिए कि एक लाख अस्सी हज़ार रुपये में सरकार ने आपको उसमें क्या दिया, ठीक है। मान लीजिए एक लाख अस्सी हज़ार रुपये का स्टाम्प आपने स्टाम्प शुल्क पे कर दिया, इसके बाद भी ज़मीन खरीदते समय लोगों के संबंध में कई डाउट रहते हैं या खरीदने के बाद कई परेशानियां आती हैं। जैसे मान लीजिए कोई डबल रजिस्ट्री तो नहीं है, ये रजिस्ट्री करवा चुका कि नहीं, कोई इस पे मुकदमा तो नहीं चल रहा है, तीसरा कोई उस पे लोन तो नहीं है, चौथा कि कहीं ये सरकारी ज़मीन तो नहीं है, ग्राम सभा तालाब वगैरह की ज़मीन तो नहीं है। तो ऐसे तमाम समस्याएं आती हैं और तमाम समस्याएं ये कब आती हैं, जैसे मान लीजिए आज आपने रजिस्ट्री करवा ली, 20 लाख रुपए की प्रॉपर्टी खरीदी, आप उस पर कब्जा लेने गए, तब पता चला गया अरे इस पर एक तो मुकदमा चल रहा था, अब वो आपका लफड़ा पड़ा है, आप कोर्ट कचहरी के चक्कर काट रहे हैं। या आपने ज़मीन खरीद ली और उसके बाद आप जाते हैं तो वहाँ पे सरकारी लेखपाल एसडीएम खड़े हो जाते हैं कि नहीं ये तो उसमें चरागाह में ज़मीन है, ठीक है। या मान लीजिए उस पर जो है अन्य कोई विवाद कर रहे हैं। तो कुल मिला के मेरा मतलब है कि सरकार को आपने एक लाख अस्सी हज़ार का स्टाम्प अगर दिया तो सरकार ने बदले में क्या दिया, ये सोचने वाली बात है। तो साथियों मेरे कहना का मतलब ये है कि सरकार को एक ऐसी सुविधा, एक ऐसा पोर्टल जारी करना चाहिए कि जैसे मान लीजिए आप कोई प्लॉट खरीदने जा रहे हैं किसी गाटा में या कोई गाटा संख्या ज़मीन खरीदने जा रहे हैं, तो आप उस पर आवेदन करें और सरकार की ये रेस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि सरकार आपको सब कुछ जानकारी दे कि ये जो है ये सरकारी तो नहीं है, इस पर कोई विवाद तो नहीं चल रहा है, या मान लीजिए इसकी डबल रजिस्ट्री तो नहीं है, या मान लीजिए इस पर लोन तो नहीं है। तो इतना तो कम से कम देना चाहिए। जो भाई आठ आठ लाख रुपए स्टाम्प ले लेती है, पचास पचास हज़ार रुपए स्टाम्प लेती है सरकार, तो इसमें सोचने वाली बात यह कि सुविधा क्या दे रही है भाई। दूसरा बंदा 20 लाख की ज़मीन खरीद रहा है, 2 लाख आपको दे रहा है, उसके बाद वो विवाद झेल रहा है, भाई आपने 2 लाख रुपए क्यों दिए, भाई सरकार क्यों है। देखिए मान लीजिए आपसे प्रत्येक चीज़ में सरकार टैक्स लेती है, ठीक है, तो टैक्स के रूप में सुविधाएं देती है, जैसे मान लीजिए अस्पताल हुए, सुरक्षा हुए, तो भाई ज़मीन के मामले में आपसे दो दो लाख रुपए, दस दस लाख रुपए स्टाम्प ड्यूटी लेते हैं और उसके बाद भी वो ज़मीन बेचारा जो ज़मीन खरीदता है मेहनत की कमाई करके, वो सब कुछ स्टाम्प में दे दिया, ज़मीन वाले को दे दिया, अब बेचारा कोर्ट कचहरी करे। तो साथियों ये चीज़ सरकार को सोचनी चाहिए और आप हमें चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ट्विटर पर।